Hey guys, welcome back to our channel Train to Your Brain. Guys, आज हम आपसे 10 क्वेश्चंस करेंगे। अगर आप उनका सही से आंसर देते हैं तो हम आपको एक क्वेश्चन के आंसर के बदले 1 रुपीस देंगे, मतलब 10 क्वेश्चंस के बदले 10 रुपए। और ये ऑफर सिर्फ पहले 10 लोगों के लिए ही है। ये सुनकर आप सोच रहे होंगे ये तो बहुत कम है। हाँ दोस्तों, मैं मानता हूँ ये बहुत कम है, लेकिन हम जैसे जैसे ग्रोथ होंगे प्राइस को भी बढ़ाएंगे। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर और वीडियो को लाइक कर हमें सपोर्ट करें। तो चलो अब आपको और टाइम ना लेते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। गाइस, आज के 10 क्वेश्चंस होंगे हमारे देश के बारे में। तो चलो देखते हैं हमारे देश के बारे में कौन कितना जानता है। Question number 1, who is the father of our nation? मतलब इंडिया का फादर किसे कहा जाता है? Option A Jawaharlal Nehru, option B doctor B R Ambedkar, option C Indira Gandhi, option D Mahatma Gandhi. आपको इसका आंसर देने के लिए आपके पास 10 सेकेंड है। तो चलो इसका आंसर कमेंट में जल्दी से टाइप करें। Question number 2, who was the first president of India? मतलब हमारे देश हिंदुस्तान के फर्स्ट प्रेसिडेंट कौन थे? Option A doctor B R Ambedkar, option B Jawaharlal Nehru, option C Rajendra Prasad, option D Manmohan Singh. इसका भी आंसर देने के लिए आपके पास 10 सेकेंड है। Question number 3, who is known as father of Indian constitution? मतलब हमारे देश हिंदुस्तान का कानून किसने लिखा है? Option A doctor B R Ambedkar, option B Jawaharlal Nehru, option C Aryabhatta, option D Sardar Vallabhbhai Patel. इसका भी आंसर देने के लिए आपके पास 10 सेकेंड है। Question number 4, who was the first prime minister of India? मतलब हमारे देश हिंदुस्तान के फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर कौन थे? Option A Sardar Vallabhbhai Patel, option B Manmohan Singh, option C Jawaharlal Nehru, option D Rajiv Gandhi. आपके पास 10 सेकेंड है, जल्दी से कमेंट में इसका आंसर बताएं। Question number 5, which is national animal of India? Option A peacock, option B lion, option C tiger, option D cheetah. इसका आंसर देने के लिए आपके पास सिर्फ 5 सेकेंड है। Question number 6, how many colours in India national flag? Option A 4, option B 3, option C 2, option D 5। इसका भी आंसर देने के लिए आपके पास सिर्फ 5 सेकेंड है।
Question number 7, which is national song of India? मतलब हमारे देश हिंदुस्तान का नेशनल सॉन्ग कौन सा है? Option A Jana Gana Mana, option B Vande Mataram, option C मेरे देश की धरती, ऑप्शन डी ये देश वीर जवानों का। इसका आंसर देने के लिए आपके पास 10 सेकेंड है। Question number 8, who write the national anthem Jana Gana Mana? मतलब हमारे देश हिंदुस्तान का एंथम सॉन्ग जना गना मना किसने लिखा है? Option A Rabindranath Tagore, option B Allama Iqbal, option C Lata Mangeshkar, option D Nusrat Fateh Ali Khan. इसका भी आंसर देने के लिए आपके पास 10 सेकेंड है। Question number 9, which place of is known as tea garden of India? Option A Assam, option B Karnataka, option C Kerala, option D Uttar Pradesh. इसका भी आंसर देने के लिए आपके पास 10 सेकेंड है। Question number 10, smallest state of India. मतलब हमारे देश हिंदुस्तान का सबसे छोटा स्टेट कौन सा है? Option A Kerala, option B Karnataka, option C Goa, option D Andhra Pradesh. इसका आंसर देने के लिए आपके पास 5 सेकेंड है। गाइस सच सच बताना, आप लोगों ने इन सब का आंसर 10 सेकेंड में दिया है या नहीं? अगर दिया है तो अच्छी बात है, अगर नहीं दिया तो कोई बात नहीं। अगर आपने इनके आंसर गलत भी दिए है तो एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, क्योंकि डिस्क्रिप्शन में इन सबके सही आंसर्स है। तो गाइस इस वीडियो में बस इतना ही, और अब हम अगले वीडियो में मिलेंगे और अच्छे विनिंग प्राइज के साथ। और आप जीतना चाहते हैं विनिंग प्राइज तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को ऑन करें, क्योंकि सबसे पहले हमारा वीडियो आप तक पहुंच सके और आप विनिंग प्राइज जीत सके। और मैं आपको कल सुबह में बताऊंगा कौन कौन विनिंग प्राइज जीता है। तो चलो अब चलते हैं, टाटा बाय बाय, जय हिंद।